हेलो, विल्कम टु एपी साइन सेंटर, आजी होँची ओटर नवेंबर द्यहेजर बाइस, आजरो किछी इंपोर्टांट करेंट अफेर्स एबंग से रिलेटेड किछी इनफोर्मेशन विशरे आमें डिसकोशन करिवा, प्रती दिनरो इंपोर्टांट करेंट अफेर्स जब्दी फोलोईं, रांगला फेस्टिवल जहां रिसेंटली मेघाड़ों रे सेल्विरेट करा जाई छी, यहांको अन्यों आउ क्यों नाम द्वरा मद्यों जोना जाए, यहरो एनसर उची अप्शन बी, दो फेस्टिबल अफ हन्डरेड ड्रम्स, सो रिसेंटली मेघाड यहरे रांगला फेस्टिवल आजी तो ही छी, यही फेस्टिवल कु दो फेस्टिवल अफ हन्डरेड ड्रम्स मद्यों कुहा जाई थाए, तो मेघाड़ों सो इतो नागलेड़ों असामरे रोहते बा गारो ट्राइब, गारो ट्राइब जो लोकमान रोहे चांती सेमाने यह रांगला फेस्टिवल टी कु पड़ान कर थांती, तो एहा कोटे पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल एबंग एहा मिसी सलों बा सान गोड सुर्जद बंगततांकु आराधना पाई एही फेस्टिवल टी पड़ान करा जाई थाए, देखिवा हैरा परवर्ति कोस्चन, 41st इ इंडिया इंटरेशनाल ट्रेड फेयर क्यों स्थानोरे आजितो है उची, यहर एंसर होची अपसंसी नियो दिल्ली, तो नियो दिल्ली ठारे, करेंडली, 21st तमों इंडिया इंटरेशनाल ट्रेड फेयर आजितो है उची, एही ट्रेड फेयर टीकु युनियान, कॉमर्स औ इंडिस्ट्री मिनिस्टर प्यूस गयल उधर्टन करती ले यबंग ए बर्शरो एही ट्रेट फ्यारो थीम रखा जैछी भोकाल फॉर लोकाल, लोकाल टु ग्लोबल देखीबा है रापरवर्ती कोस्चन फू हेज बिन नेम्ड to be honored with the सत्य जीत राय lifetime achievement award at the 53rd international film festival अप इंडिया आरे मनंकम धियरु कहाकू सत्य जीत राय lifetime achievement award द्वारा सम्मानित पर्या पाई नामित परा जैची यहरो एनसरोची option B, Carlos Soura स्पानिज फिल्म डिरेक्टर एबंग राइटर कार्लोस सावरांकु तेपन तमो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिबल अफ इंडिया रे सत्य जीत राय लाइप्टाइम एचिब्मेंट अवार्ड दोरा सम्मानित कर्या पाई नामित करे जेछी तेपन तमो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिबल अफ इंडिया कोडियरू 28 नवेंबर 2022 मदर्ये गोवाठारे आज़ितो हैवा तो इंटरिसनल फिल्म फेस्टिबल अफ इंडिया एहा एसियर्वा वा वान अब द्यमलेफेस्टिबल अथाonte एहा 1950 टुरू एहा चल्लिया थी ए वाटे गोटे आवगोटे इंपोर्टन्ट कॉरेंट एफिर्स कोस्चन रहुची जे एबर सत्य पन्तम इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिबल इंडिया रे फ्रान्स हुची कॉंट्री ओफ फोकस देखिवा हैरा परवर्थी कोस्चन वीच फवलोईग है पिन रैंक अज दुगेस्ट टेलिगम ब्रांड इं इंडिया इन इंडिया स्मोस्ट ब्रांड इंडिया स्मोस्ट ब्रांड गरेंट रैंक है जी यहरो एंसर होची अपसंडी रिलाइन्स जियो सो रिसेंटली टी आरे जहरो पुर्वरु नातिला ट्रस्ट रिसर्च एडवाईजरी यहाँ 2022 रो इंडियास मोस्ट डिजाइड ब्रांड्स लिस्ट प्रकास कर चंती यही लिस्ट अनसरे रिलाइन्स जियो इंडियार स्ट्रोंगेस्ट टिलिकॉम ब्रांडा कारे रैंक है ची तो रिलाइन्स जियो इनक फोकॉम लिमिटेड रो फांडेशन हितला 2007 फेबुरी 15 रे यहरो हेड़कोर्टर ची महाराष्टर नाभी मुम्बाइटरी यहरो चेयर पर्सन होचंती आकास अम्बानी देखिवा है र परवर्ति कस्चन फू हेज बिन नेम्ड पर प्रेस्टिजियोस मेजर ध्यान चांद खेड़रतन अवार्ड फोर 2022 यहरो एंसर होचे अप्सन ए सरत कमल अचंत को 2022 र मेजर ध्यान चांद खेड़रतन अवार्ड पाई नामित कराजेची तो सरत कमल होचंती जने प्रफेस्टनाल टेबल टेनिस प्लेयर तो से प्रत्हमँभारतियों भाबरे 17 र सिनियर नेशनल चांपियान हे चांती यहां सोईता से कमन वेल्ट गेम्ज रहे 17 गोल्ल मेड़ मद्यो जिती चांती 2022 रो मेजर ध्यान चांद खेड़रतन अवार्ड पाई नामित हे चांती तो मेजर ध्यान चांद खेल रथना अवर्ड एहां इंडियारो हाइस्ट स्पोड्स अवर्ड तो स्पोड्स कितरो एहां हाइस्ट अवर्ड ओठी तो भीगता चारिबर समध्यरेइच जुँन स्पोर्स परषन मानकरो आउट्स्टंडिंग प्रफ़नस रीची तांकु एह अवार्टी प्रदान करा जै थाए दिखे बहरा परवर्ती कोस्चन Which of the following will make इंडियास फर्स्ट मल्टी मोडाल लोजिस्टिक्स पार्क इन चन्नाई एमा नोंको मद्धिरू क्यों कमपानी चन्नाई ठरे इंडियारा प्रथम मोल्टी मोडाल लोजिस्टिक्स पार्क को निर्माण करिया को जाऊ चन्ती एहरांसरोची अप्संडी Reliance Industries तो Reliance Industries तामिल नाडूर चन्नाई ठरे इंडियारा प्रथम मोल्टी मोडाल लोजिस्टिक्स पार्क को निर्माण करिबे एथि पाई Reliance Industries Ministry of Road Transport and Highways ठरू एही प्रोजेक्ट निर्माण करिबे रो प्रोजेक्टी पाई चन्ती तो Reliance Industries Limited एही मल्टी मोडाल लोजिस्टिक पार्क निर्माण करिबे तो Reliance Industries Limited रो फाउंडेशन इतला 1973 में एट रे एर हेड़कोटर रेचे महराश्टर रो मुंबाइ ठरे एर चेरपर्शन एंड मैनेजिंग डिरेक्टर होचन्ती मुकेश अम्बानी देखिवा है रा परवर्ति कोस्चन इंडिया एंड विच अब दिफोलोईंग कांट्री है रिसेंटली एग्रीड तो एन्हांस कोपरेशन इन डिजिटल पाटनर्शिप इंडिया एबंग एमानको मदरू क्यों देशो रिसेंटली डिजिटल पाटनर्शिप खेतररे कोपरेशन को अधिक बढ़ेया पाई अधिक उन्नात करेया पाई एग्रिमेंट करचन्ती यहार एन्सर होची अप्शन बी फिनलांड तो इंडिया एबंग फिनलांड डिजिटल पाटनर्शिप जेवाड़ी की इन्फर्मेशन एन्ड कम्मुनिकेशन टेकनोलोजी, मोबाईल टेकनोलोजी, डिजिटल एजुकेशन एबड़ी खेतररे कोपरेशन को अधिक बढ़ जितिंद्र सिंग निव दिल्ली ठरे एको मीटिंग हे थिला तो एही मीटिंग रे एही समाती प्रकास बायची, तो ऩी फिनलांड को थास ला, तो फिनलांड भी सरे आटी के देखिए दबा, फिनलांड रो केपिटल होची हेल्सिंगी, यहर कॉरेंसी होची यूरो, यहर प्राइम मिनेस्टर हुचंती साना मरिन देखी बाहरा परवर्थी कोस्चन नतासा पीक मुजार हैस बीन इलेक्टेड इस दे फर्स्ट फीमेल प्रेसिदेंट आप विच कांट्री नतासा पीक मुजार क्यों देशरो प्रथम मोहेडा प्रेसिदेंट भावरे निर्भाचित है चंती यहरो एनसरोची अप्सन सी स्लोवेनिया सो नतासा पीक मुजार रिसेंटली स्लोवेनियार नोतन प्रेसिदेंट आकारे निर्भाचित है चंती तो नताचा सा शलोवेन्यारो प्रथम मोहीडा प्रेशिडेंट हचन्ती तो नताचा जने एटन नी जने अकिल यथर तथा पुर्वतन इंफर्मेशन कमिशनर एक जर्नालिस्ट एबंग सलोवेन्या रेड क्रोफ रो पुर्वतन प्रेशिडेंट अटन्ती से 22 डिसेंबर 2022 रुछ स्लोभेनिय हो प्रेशिदेंट पधवी सम्मणीवे तो स्लोभेनिय भी सर्टी के देखिए दबाँ स्लोभेनिय रो केपिटल हुची लुबाना रो करेंसी हुची यूरो रो प्रेशिदेंट छन्तिबठ बर्तान बारुत पाःर एबंग यहाँ परे प्रेशिडेंट हेबे तांको परे 22 डिसेम्बरू नतासा मुसार देखीबा हैरो परवर्ती कोस्चन ASEAN has agreed in principle to admit which country is its 11th member ASEAN एमानों को मंधरू क्यों देशोकू यहारो एगारो तमो member सदस्य भावरे मिसे अपमाई सहमती प्रकास करचनती यहारो अंसर होची option A East Timor तो ASEAN रिसेंटली इस तिमोर कु एहारो एगारो तमो सदस्य 11th member भावरे आड करिया पाई इन प्रेंसिपल सहमती प्रकास करचनती तो East Timor बीसेरेटी के देखीदवा East Timor रो कैपिटल होची डिली एरो करेंसी होची US डोलर यहारो प्रेसेडेंट होची जोजे रामोस होची तोसे इस तिमोर बर्तमान ASEAN रो 11th member हेवा कु जावची तो ASEAN भीसेरे ठीके देखीदवा Association of Southeast Asian Nations ASEAN रो फाउंडेशन हीतला 1967 अगोस्ट एट रे बाई Bangkok declaration अगोस्ट एबंग एरो ASEAN चाट्ट लागोई तला 2008 December 16 अगोस्ट एबंग एरो सेकरेटरी एट रोईची इंडोनेशियरो जाकर थाठारे एरो सेकरेटरी जनरल होचंती लिम्जोग होई एबंग बर्तमान एरो मेंबर कंट्री गुडी कोहले ब्रुणेई, कमबोडिया, इंडोनेशिया, लाओस, मलेसिया, म्यामार, फिलिपेन, सिंगापूर, थाइलांड एबंग बहतनाम देखिवा हैर परवर्ती कोश्चन फू हेज बिन अपोइंटेड एज दे सी एओ प्रसार भारती एमान अंकमा देळे होँ किये रिसेटली प्रसार भारती रा सीएओ आकारे निजुगतonne है चनती यहार अंसर ओची अप्सण सी गोवरब दिवेदी सो गोरव दिवेदिंकु प्रसार भार्ति रो CEO चीफ एक्जिकुटिव अभिसर आकारें जुगतो करा जेची तो CEO यहाँ पुरबरु माईग अब इंडिया रो CEO आकारा मध्यों कार्जो कर चन्ती एबं एड्मिनिस्टरेशन खेत्र रोतां करो एक्जिलेंट कार्जो पाइँ प्रामिनिस्टर आवार्ड मद्यों से पई छाती तो अब बर्तान हेचंती प्रसार भार्ति रो नुत्तिन Cubist. तो प्रसार भार्ती विसरेटी के देखिए दबा एरा फाउंडेस्टान हीतला 1997 नोबेंबर 23 रे एरा हेड़कोटर रेची नियुदी लिटरे बर्तवन हैरा CEO अले गोरब दिवेदी एबांग प्रसार भार्ती अंडरे जो मेन एजनसी रोची सेगुडी काला All India Radio एबांग द के विन कॉन्रोय जहांग रेसेंटली देहांतो हीची से क्यों एनिमेटेड मुवी एबंग सिरीज्रे क्यों केरेक्टर रोब भास डवा पाई से प्रसिद्ध धा थिले परीचिद धा थिले एरा इंसरोंची ओप्शन ए बात्मैन ऑरिसेंटली के विन कॉन्रोय भास बेटमेन करेक्टर रो बेटमेन चड़द चित्र रो भाईस देवा पाईं से प्रसिद्ध थिले तो केविन कन्रोय जने अमेरिकान एक्टर रोटन थी तो 1990s तो नबेद शक रू बेटमेन द एनिमेटेड सीरीज रू आरंभा करी की बिभिन बेटमेन रो बिभिनन एनिमेट अनिमेटेड मुभी अबंग सीरीज जे से बेटमेन करेक्टर पाईं भयस दे थिले देखी बाहरा परवर्थी कोस्च्चन वर्ड काइडनेस डे इस अब्जर्ब अन विज डेट वर्ड काइडनेस डे क्यों तरिकरे पाणन करा जाई थाई एर एन्सरों ची अप्शन बी 13 नोभेंबर सप्रती वर्षो ¬oru 13 नोभेंबर कु वर्ड काइडनेस डे पाणन करे पाणन करा जाई थाई तोलोकfold मनांको मद्य वर्ड काइडनेस बहा दोया ruined रो कि भड़ी इंपोर्टांट्स होई ची सोसाइटी रे ता भीस रे पोजिटिव पावर कोणर होई ची से भीस रे इंस्पायर कर्या पाई एह दिनोटी पाणन करा जाई ची करा जाई थाई एबं 2022 पाई एहर त्थीम रखा जाई ची बी काईंड हुएनभर पॉसिबल सो एकुडी कर होईला आजरो डिसकोशन करा जैतिवा कोस्चेन्स रो एंसर्स जोदी आजरो वीडियो टिया अपणको भाल लागी छी ताल्याकु लाइक अबंग सेयार करांतु प्रती दिनोरो एवड़ी इंपोर्टांट करेंट अफेर्स